Hello students, welcome to Tiwari Academy. आज हम क्लास नाइन्थ मैथमेटिक्स के चैप्टर 11 की सेकेंड Exercise 11.2 सॉल्व करेंगे। 11.2 में हमें थ्री डिफरेंट radius गिवन है और हमें Surface Area फाइंड करना है उस स्फीयर का जिसके radius गिवन है। ये Surface Area of sphere क्या होता है? Surface area of sphere equal to 4 pi r square. It mean surface area find करने के लिए हमें सिर्फ radius की रिक्वायरमेंट होती है। फर्स्ट केस, सेकंड केस और थर्ड केस, तीनों केसेस में हमें radius गिवन है। In case 1 radius equal to 10.5 centimetre, therefore area equal to 4 pi 10.5 square. इसको सॉल्व करते हैं, 4 into twenty two by seven into ten point five into ten point five centimetre square. ये 7 से कैंसिल हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन और सेवन फाइव थर्टी फाइव। इन चारों को मल्टीप्लाई करते हैं, 4 into twenty two into one point five into ten point five centimetre square. इन चारों को मल्टीप्लाई करते हैं और मल्टीप्लाई करके क्या मिलेगा हमें, one thousand three eighty six, one thousand three eighty six point zero zero centimetre square. देखो इस तरह से ये डायरेक्ट क्वेश्चन था, हमें radius गिवन है और हमें Surface Area फाइंड करना है। सिमिलर वे में हम सेकंड का एरिया फाइंड करते हैं। Area of sphere equal to 4 pi r square, r is 5.6 square, 4 into twenty two by seven into five point six into five point six. देखो यहाँ भी सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, जीरो पॉइंट एट, और अब इन चारों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 4 into twenty two into zero point eight into five point six. अब इन चारों को अगर मल्टीप्लाई करते हैं हम तो हमारा रिजल्ट आएगा three ninety four point two four, three ninety four point two four centimetre square. Similar manner में हम थर्ड को करते हैं, area equal to 4 pi 14 square, 4 into twenty two by seven into fourteen square. देखो इसको भी सॉल्व कर सकते हैं ऐसे ही, 4 into twenty two by seven into fourteen into fourteen, seven two या फोर्टीन, और यहाँ भी इन सारे नंबर को मल्टीप्लाई कर लेंगे और मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई करके हमारा जो आंसर आएगा 2464 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये एकदम बेसिक क्वेश्चन था जिसमें फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी और कैलकुलेशन करना था। Question number 2, क्वेश्चन नंबर टू में भी हमें पहले क्वेश्चन की तरह ही Surface Area फाइंड करना है sphere का, लेकिन वह पहले क्वेश्चन में हमें radius गिवन था, यहाँ diameter गिवन है। diameter का हाफ radius होता है, radius equal to diameter by two. तो इन हर एक क्वेश्चन में तीनों पार्ट में हम पहले इसको हाफ करेंगे ताकि हमें radius मिल जाए और फिर इसे Surface Area के फॉर्मूले में अप्लाई कर देंगे। फर्स्ट केस में radius equal to fourteen by two, fourteen by two, it means it is seven. Surface area equal to four pi r square, four into twenty two by seven into seven into seven centimetre square. Seven और सेवन कैंसिल हो जाएंगे, यह आ जाएगा four into twenty two into seven centimetre square. और इन तीनों टर्म को हम मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करके आएगा सिक्स वन सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। इस तरह से हमारी फर्स्ट पार्ट का आंसर आ जाएगा। सेकंड पार्ट में diameter ट्वेंटी वन है, तो radius कितना आएगा हमारे पास, ट्वेंटी वन बाई टू सेंटीमीटर। चाहो तो इसको डिवाइड कर लो, अदरवाइज इसको एज इट इज छोड़ सकते हैं जब तक कि हमारी फाइनल कैलकुलेशन ना आ जाए। Surface area four pi r square, four into twenty two by seven into r. R हमने ट्वेंटी वन बाई टू रखा है इसको एज इट इज़, तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं ट्वेंटी वन बाई two into twenty one by two. ऐसे करने से ये टू और टू देखो डायरेक्टली फोर से कैंसिल हो जाएंगे और सेवन से इसको कैंसिल कर सकते हैं, तो यहाँ पे कैंसिलेशन इजी हो जाती है। Twenty two into three into twenty one centimetre square. अगर हम इन तीनों को सॉल्व करते हैं, सॉल्व करके हमारे पास फाइनल आंसर आएगा one thousand three hundred eighty six, three hundred eighty six centimetre square. अब आते हैं हम थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट में हमें diameter गिवन है थ्री पॉइंट फाइव, तो थर्ड पार्ट में जो radius आ जाएगा, radius equal to three point five by two centimetre, क्योंकि हमें यहाँ पे sorry it is metre, three point five by two metre, क्योंकि यहाँ पे मीटर में यूनिट गिवन है। Surface area, surface area equal to four pi r square, four into twenty two by seven into r is three point five by two into three point five by two. देखो यहाँ भी टू और टू से ये फोर कैंसिल हो जाएगा और सेवन से काटते हैं seven five thirty five point five आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव। इन तीनों नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं, twenty two into zero point five into three point five centimetre square.
इन तीनों को अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो हमारा आंसर आएगा thirty eight, thirty eight point five zero centimetre square. तो ये डायरेक्ट इम्प्लीमेंटेशन था वैल्यू का फॉर्मूले में। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, तीनों के आंसर इस तरह से हम फाइंड कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन तुम फाइंड करो, आंसर में ये लास्ट में मीटर स्क्वायर आएगा क्योंकि इसकी यूनिट मीटर, मीटर दी हुई है, तो सभी में मीटर स्क्वायर यूनिट आएगा। आंसर में यूनिट जरूर लिखा करो, एग्जाम में यूनिट ना लिखने पे भी टीचर हाफ मार्क्स कट कर सकते हैं। Question number three, question number three में हमें total surface area of hemisphere find करना है। हेमिस्फीयर में टोटल दो सरफेस होते हैं, एक ये टॉप सरफेस जो एक सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर इसका एरिया होता है, और एक ये कर्व सरफेस सर्कुलर सरफेस जिसका एरिया टू पाई आर स्क्वायर होता है। इस तरह से एक हेमिस्फीयर का total surface area three pi r square होता है। अगर ये पोर्शन कवर्ड हो या हमें ना फाइंड करना हो, सपोज करो ये इन्वर्टेड कोम होता, एक डोम होता, अगर ये डोम की शेप में होता तो ये एरिया हमें दिखाई नहीं देता, तो हम इसका total surface area two pi r square ही कंसिडर करते। बट इस केस में यहाँ बोला गया find the total surface area hemisphere, कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है, तो इसमें तीन दो सरफेस होंगे और दोनों सरफेस का एरिया निकालना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो Surface Area होगा वो होगा three pi r square. R की वैल्यू गिवन है टेन और पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर। तो इस क्वेश्चन में डायरेक्टली हमें वैल्यू पुट करनी है, three into three point one four into ten square centimetre square. इसको अगर हम सॉल्व करते हैं थ्री इंटू थ्री नाइन आएगा। इसको अगर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री वन फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसको कैलकुलेट कर देते हैं, दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब मल्टीप्लाई करके आएगा इसका, अगर सिंपली मल्टीप्लाई कर दो इसको तो nine forty two, nine forty two centimetre square. Exam में कोई भी क्वेश्चन आता है, अगर हेमिस्फेरिकल क्वेश्चन है, अगर हेमिस्फेरिकल का ये टॉप पार्ट या ये बॉटम पार्ट हमें विजिबल है तो इसका एरिया फाइंड करना है, अगर ये विजिबल नहीं है तो इसका एरिया फाइंड नहीं करना है। भले ही यहाँ पे दिया हो कि टोटल Surface Area निकालना है, तब भी हम कर्व Surface Area ही निकालेंगे इसका, अगर ये विजिबल पार्ट नहीं है तो। क्वेश्चन नंबर फोर में हमें गिवन है कि एक spherical balloon है जिसमें हम एयर पंप करते हैं, इसका radius पहले सेवन था और एयर पंपिंग के बाद ये फोर्टीन हो जाता है, और हमें फाइनली फाइंड करना है surface area in both cases, इनका रेशियो फाइंड करना है। और जब भी कभी हमें रेशियो फाइंड करना होता है टू क्वांटिटीज़ का, तो हमें कैलकुलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, हम इनकी इक्वेशंस को एज इट इज़ रखते हैं और फाइनली इनको पुट कर देते हैं रेशियोज़ में। रेशियोज़ में कई नंबर कट जाते हैं और फिर फाइनली जो नंबर बचता है वो हमारा आंसर आ जाता है। तो यहाँ भी हम वैसे ही करेंगे, पूरी कैलकुलेशन नहीं करेंगे। In first case, first case Surface area of balloon, surface area of balloon, suppose ये वन है, surface area of balloon four pi r square means seven square. In second case surface area of balloon is, suppose ये सेकंड केस है, फोर पाई फोर्टीन स्क्वायर। और हमें फाइंड क्या करना है, रेशियो। तो ratio of surface area of one by surface area of two equal to four pi seven square upon four pi fourteen square. तो यहाँ कैलकुलेशन रिक्वायरमेंट नहीं थी क्योंकि देखो रेशियो निकालते वक्त ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। ऊपर है हमारे पास सेवन इंटू सेवन, नीचे है फोर्टीन इंटू फोर्टीन, सेवन टू या फोर्टीन एंड सेवन टू या फोर्टीन, तो ये आ गया वन बाई फोर। क्वेश्चन में क्या था, find the find the ratio of surface area in two cases. तो first case and second case का रेशियो क्या आएगा, surface area one ratio surface area two equal to one ratio four. तो surface area in two cases is one ratio four. जब भी कभी हमें रेशियो फाइंड करना हो किन्हीं भी दो क्वांटिटीज़ का, तो हम कोशिश करते हैं वहाँ कैलकुलेशन ना करें। अगर यहाँ हम कैलकुलेशन करते हैं कि four into twenty two by seven into seven into seven, पहले तो हम यहाँ टाइम वेस्ट करेंगे इसे कैलकुलेट करने में कि सेवन सेवन कर, कर दिया, इसको मल्टीप्लाई कर दिया, और बाद में जब यहाँ रेशियो में पुट करेंगे तो यहाँ डिवीजन में फिर फर्दर टाइम वेस्ट करेंगे। तो रेशियो वाले केसेस में कोशिश करो कि यहाँ कैलकुलेशन ना करें हम, और लास्ट कैलकुलेशन जो फाइनल आंसर वाली कैलकुलेशन वहीं जाके कैलकुलेशन करनी पड़े हमें। Question number five, question number five में हमें एक hemispherical bowl गिवन है और उस बाउल का इनर diameter गिवन है। इनर diameter मीन्स यहाँ से हम इनर radius फाइंड कर सकते हैं, और हमें इनर पार्ट में ही टिन प्लेटिंग करनी है। तो एक तरह से हमें इसका radius गिवन है और radius जिस पार्ट का गिवन है उसी पार्ट में टिन प्लेटिंग की कॉस्ट फाइंड करनी है at the rate of sixteen rupees per hundred centimetre square. देखो बाउल कुछ इस शेप का होता है जो hemispherical की फॉर्म होती है। अब यहाँ पे आउटर radius से कोई डिस्कशन नहीं किया गया है, तो हम सिर्फ इनर radius को लेके चलेंगे और इनर पार्ट को ही सोचेंगे हम। इनर radius हमारा कितना होगा, इसका half, ten point five by two. Inner radius मिल गया तो हम इनर Surface Area निकाल सकते हैं पूरा। ये स्टार्ट करते हैं इसमें। Radius equal to ten point five by two है सेंटीमीटर। जब इनर radius मिल गया हमें तो इनर Surface Area क्या होगा, क्योंकि देखो अभी पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था हमने कि अगर हमें टोटल Surface Area फाइंड करना है तो इसका Surface Area ये होता है और साथ में ये होता है, आउटर या इनर ये होता है। क्योंकि ये हॉलो है और यहाँ पे कुछ भी सरफेस नहीं है इसका, तो हम सिर्फ इनर Surface Area लेंगे जो कर्व Surface Area की फॉर्म में होगा। तो surface area equal to two pi r square होगा। आर हम फाइंड कर चुके हैं पहले ही, ten point five by two, तो two into twenty two by seven into ten point five by two into ten point five by two centimetre square. इस तरह हम वो Surface Area फाइंड कर सकते हैं जिसपे हमें पेंट करना है, टिन प्लेटिंग करनी है। यहाँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा और इस टू से हम इस ट्वेंटी टू कैंसिल कर सकते हैं। सेवन से इसको मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो सेवन वन जा सेवन एंड सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, वन पॉइंट फाइव। अब हमारे पास क्वांटिटी आ गई eleven into one point five into ten point five centimetre square. अगर हम इन तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास फाइनल आंसर आएगा one seventy three point two five, one seventy three point two five centimetre square. अब ये Surface Area आया है इनर पार्ट का, और इनर पार्ट पे हमें पेंटिंग करनी है, मतलब इसी एरिया में हमें पेंट करना है, टिन प्लेटिंग करनी है। अब रेट गिवन है यहाँ पे देखो, रेट है rupees sixteen पर hundred centimetre square, means hundred centimetre square के लिए सिक्सटीन रुपीज़ है। तो हम इसको यूनिटरी मेथड यूज़ करना चाहें कर सकते हैं कि for hundred centimetre square cost equal to rupees sixteen, for one it is sixteen by hundred, और हमें क्या फाइंड करना है one seventy three point two five. So for, for one seventy three point two five centimetre square area the cost is sixteen by hundred into one seventy three point two five. अब इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे और कैलकुलेट करके क्या आएगा हमारे पास, अप्रॉक्स रुपीज़ twenty seven point seven two. तो ये हमारी फाइनल कॉस्ट आ जाएगी टिन प्लेटिंग की। Question number six, question number six में हमें स्फीयर का Surface Area गिवन है वन फिफ्टी फोर और फाइंड करना है इसका radius. आपसे पहले जितने भी क्वेश्चन किए हैं उसमें radius गिवन होता था और अदर क्वांटिटी फाइंड करनी होती थी, Surface Area या कर्व Surface Area. तो हम यहाँ डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई करेंगे Surface Area का। Surface area of a sphere equal to four pi r square. Surface area हमें गिवन है वन फिफ्टी फोर, फोर पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर स्क्वायर जो हमें फाइंड करना है। देखो आर को हम सेपरेट कर लेंगे और रेस्ट ऑल टर्म्स को एक तरफ शिफ्ट कर देंगे ताकि ये सिंप्लीफाई हो जाए। तो वन फिफ्टी फोर इंटू ये डिवीजन में है तो ये सेवन ऊपर आ जाएगा और ये फोर इंटू ट्वेंटी टू मल्टीप्लिकेशन में तो डिवीजन में आ जाएगा ट्वेंटी टू। ये आ गया हमारा आर स्क्वायर।
इस सेवन, इस फोर से देखो, फोर से हम इसको काट सकते हैं, या पहले टू से करते हैं, टू टू या फोर और टू सेवन या फोर्टीन, टू सेवन या फोर्टीन, सेवेंटी सेवन आ गया। इलेवन टू जा और इलेवन सेवन जा, ऊपर आया हमारा सेवन इंटू सेवन, नीचे आया टू इंटू टू। देखो हमें स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करनी है, आर स्क्वायर की, आर स्क्वायर से आर की वैल्यू फाइंड करनी है। यहाँ पे सेवन बाई टू का स्क्वायर आ रहा है, seven by two, seven by two, तो सिंपली हम ऐसे लिख सकते हैं R square equal to seven into seven by two into two, so R equal to seven by two. एक फैक्टर हमने बाहर ले लिया और हमें फाइंड क्या करना था, आर की वैल्यू, तो इस तरह डायरेक्टली हमारा आंसर आ गया। Question number seven, question number seven में हमें गिवन है कि मून का diameter, diameter of moon is approximately one fourth diameter of earth. तो अगर हम अर्थ के diameter को सपोज कर लें तो मून का diameter वो कितना होगा, one fourth of the earth. Let us suppose diameter of, diameter of earth equal to, diameter radius का डबल होता है तो हमने टू आर सपोज कर लिया। Diameter of earth is two R, therefore diameter of moon equal to one by four of two R. दोनों के diameter आ गए हमारे पास। अब देखो करना क्या है, find the ratio of their surface areas. Surface area find करने के लिए हमें radius पता होना चाहिए। अगर diameter of earth two R है तो radius ऑफ अर्थ क्या होगा, radius equal to R, this divided by two, and radius of moon, radius of moon equal to कितना होगा, one by four into two R divided by two, ये two two cancel, one by four R. Radius of earth आ गया आर, ये कैपिटल आर, और radius ऑफ मून आ गया, मून का radius one by four R. अब इसका Surface Area फाइंड करना है। इससे पहले भी हम क्वेश्चन नंबर फोर में डिस्कस कर चुके हैं कि जब कभी हमें रेशियो फाइंड करना होता है तो हम कैलकुलेशन नहीं करते, कोशिश करते हैं लास्ट में कैलकुलेशन करें। Surface area of moon, surface area of moon upon surface area of earth. Surface area of sphere क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर। अब यहाँ पे आर क्या होगा हमारा, Surface area of moon, तो मून का radius one by four R, तो वन बाई फोर आर का स्क्वायर, ये इसका radius है। और surface area of earth four pi R square, क्योंकि radius of earth is R.
इसमें कैलकुलेशन डायरेक्टली कट जाएगी, कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसको और सॉल्व करते हैं तो वन बाई फोर का square one by sixteen R square divided by R square, ये आर स्क्वायर फिर कैंसिल हो जाएगा, ये आ गया वन बाई सिक्सटीन। तो ratio of moon to ratio surface ratio of surface area of moon to surface area of earth is one ratio sixteen. तो डायरेक्टली इसका आंसर आ जाएगा। Question number eight, question number eight में हमें एक hemispherical bowl गिवन है जिसका इनर radius 5 सेंटीमीटर और थिकनेस 0.25 सेंटीमीटर है। अगर हम एक बाउल कंसिडर करते हैं जिसकी थिकनेस भी हो तो कुछ ऐसा होगा इस तरह से। इनर radius हमें गिवन है इसका 5 सेंटीमीटर, ये 5 सेंटीमीटर है और इसकी ये थिकनेस 0.25 है। अगर इनर radius और थिकनेस दोनों को एक साथ कंबाइन कर दें तो इसका आउटर radius आ जाएगा, ये आउटर radius आ जाएगा इसका five point five point two five centimetre. और अगर हम इसका आउटर radius फाइंड कर लेंगे तो इसका आउटर Surface Area भी फाइंड कर सकते हैं। तो इसमें inner radius, suppose inner radius is small r is 5 centimetre, thickness, thickness equal to, thickness यहाँ मेंशन की हुई है, थिकनेस इक्वल टू 0.25 सेंटीमीटर। तो देखो इनर radius प्लस थिकनेस इनको कंबाइन करके आउटर radius निकाल, तो outer radius capital R equal to 5 plus 0.25 centimetre, therefore 5.25 centimetre. इस क्वेश्चन में सिर्फ इतनी ही ट्रिक थी कि इनर radius को थिकनेस से कंबाइन करके हम इसका आउटर radius निकाल सकते हैं। जब आउटर radius आ जाएगा तो उसकी हेल्प से हम आउटर कर्व Surface Area निकाल देंगे। Curve surface area C S A of bowl, bowl और hemisphere is 2 pi r square, 2 into twenty two by seven into r, r is 5.25 into 5.25 centimetre square. अब इसको हम सॉल्व कर देते हैं। इसको सॉल्व करके 7 से ये कैंसिल हो जाएगा, सेवन सेवन जा forty nine, zero point seven and seven five thirty five, point seven five, और रिमेनिंग टर्म्स को मल्टीप्लाई करते हैं, two into twenty two into zero point seven five into five point two five, centimetre square. अगर इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा 173.25 centimetre square. तो इस मीन्स अब यहाँ पे हमें फाइंड क्या करना था, सिर्फ surface area of bowl, outer surface area of bowl. तो आउटर surface area हमारे पास डायरेक्टली ये आ गया है। Question number nine, question number nine में हमें एक फिगर गिवन है और मेंशन भी किया हुआ है कि a right circular cylinder just encloses a sphere. ये स्फीयर इस राइट सर्कुलर सिलेंडर में जस्ट फिट है। फिट है मीन्स इसका टॉप एंड बॉटम इसके टॉप एंड बॉटम से टच है और ये दोनों सरफेसेस स्फीयर से टच है। फर्स्ट पार्ट में फाइंड करना है surface area of sphere, क्योंकि स्फीयर का radius हमें गिवन है आर, तो surface area of sphere क्या आएगा, surface area equal to four pi r square. तो फर्स्ट पार्ट का डायरेक्टली आंसर फिर फॉर्मूला आ जाएगा। सेकंड पार्ट, पार्ट में curve surface area of cylinder, हमें सिलेंडर की डायमेंशन फाइंड करनी पड़ेगी। देखो स्फीयर का radius आर है, ये आर गिवन है हमें, तो जो radius इसका होगा सिलेंडर का भी वही radius होगा, सिलेंडर का radius भी आर हो जाएगा। स्फीयर टॉप से बॉटम तक सिलेंडर में टच है, तो ये आर होगा अपर साइड में और लोअर साइड में भी आर होगा। इट मीन्स ये टोटल टू आर हो जाएगा। हाइट ऑफ सिलेंडर, ये पूरी हाइट टू आर हो जाएगी। तो इस फिगर की हेल्प से, डायग्राम की हेल्प से हम सिलेंडर का radius भी फाइंड कर सकते हैं, सिलेंडर की हाइट भी फाइंड कर सकते हैं। और radius और हाइट फाइंड करने के बाद हम उसका कर्व surface area भी फाइंड कर सकते हैं। Second part, C S A of cylinder, C S A of cylinder equal to two pi r h, two pi r, r तो सेम है और एच कितना होगा टू आर, इसकी हाइट टू आर के इक्वल होगी। इसको और सिंप्लीफाई करें, देखो टू टू या four, r into r, r square और पाई, पाई आर स्क्वायर। जो फर्स्ट पार्ट का आंसर आया था सेम आंसर सेकंड पार्ट का भी आ गया। थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया है, इसके थर्ड पार्ट में what is the ratio of area obtained in first and second. तो रेशियो कितना आएगा, अगर हम थर्ड पार्ट में रेशियो फाइंड करते हैं तो ratio of surface area of sphere upon curve surface area of cylinder equal to, देखो इसका surface area आया था फोर पाई आर स्क्वायर और इसका surface area आया था, कर्व surface area आया था फोर पाई आर स्क्वायर, दोनों सेम थे, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो गए, it means one ratio one. तो थर्ड पार्ट का आंसर क्या आएगा कि ratio in first and second case is one ratio one. तो सिंपली फिर फिगर को ऑब्जर्व करके पूरा क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं।